हेलो दोस्तों, मैं धनंजय प्रताप सिंह। दोस्तों, मैं आज आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छी खबर लेके आ चुका हूँ एसएससी सीपीओ की खबर, जो कि आपका नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया एसएससी की तरफ से। मैं आपको पूरी डिटेल दिखाऊंगा कि कितनी पोस्ट के लिए आया है, कितनी, वैसे मैं आपको बता देता हूँ तैंतालीस सौ पोस्ट के लिए आपका नोटिफिकेशन आ चुका है एसएससी सीपीओ का। और भी मैं इसमें कुछ बदलाव हैं जो मैं बता दूंगा, क्या अपडेट है, क्या चीज़ें हैं जो कि आपको जानना बहुत ज़रूरी है, कब तक आपको इसमें अप्लाई कर देना है, क्या लास्ट डेट होगी। तो जैसे यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे, दस अगस्त से लेके तीस अगस्त तक आप लोग क्या कर सकते हैं, ऑनलाइन फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, यानी आज से आप लोग चालू कर सकते हैं। और लास्ट डेट जो होगी आपकी तीस तारीख, जो आप पता ही है यहाँ पे देख ही रहे हैं। और भी मैं दिखा देता हूँ, जनरेशन ऑफलाइन चालान का भी जो आपका तीस तारीख है, पेमेंट भी आप इकतीस तारीख तक कर सकते हो। ये समझ लीजिए कि आपको ये समझो तीस तारीख तक सब कुछ निपटाना है, ये ना सोचना कि अभी ये दिन है। वैसे तो मैं यही कहूँगा कि कल मॉर्निंग पे अभी हो तो अभी से फॉर्म भरना चालू कर दीजिए, जो जो प्रोसेस होता रहे करते रहिए, एक दो दिन में इसको निपटा दीजिए जल्दी से, ठीक है। अब बात आती है सैलरी की, बात आती है तो काफ़ी अच्छी सैलरी, जिसे देखकर आप भी मन कर जाएँ कि हाँ यहाँ पे मेरा सिलेक्शन होना चाहिए। इसमें आपका देखिए स्टार्टिंग हो जाएगी पैंतीस हज़ार चार सौ से, और आपकी जो बढ़ के यहाँ पे हो जाएगी एक लाख कह सकते हो बारह हज़ार चार सौ रुपये आपकी सैलरी हो जाएगी आगे चल के, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छी सैलरी है यहाँ पे sub inspector G D C A P F की है, सी ए पी एफ, ठीक है। और जो दिल्ली में आपके सब इंस्पेक्टर बनेंगे इनकी पैंतीस हज़ार चार सौ से लेके एक लाख बारह हज़ार चार सौ ये भी है, ठीक है। तो ये पोस्ट लेकिन कम होती है, यूपी जो सॉरी delhi police की जो एस आई की होती है कम होती पोस्ट। जैसे कि आप यहाँ पे देख भी पा रहे होंगे delhi police की जो पोस्ट है यहाँ पे दो सौ अट्ठाईस है, ठीक है। और जो सी पी एफ है मतलब यानी कह सकते हो उसमें आपका C R P F, B S F, C I S F, I T B P और एस एस बी वगैरह आ जाता है। तो इसमें आपको काफ़ी पोस्ट मिल जाती हैं जो कि आपको उनतालीस सौ साठ लगभग होती हैं, ठीक है। तो टोटल लगा के लगभग आप देखोगे तो तैंतालीस सौ पोस्ट आपके यहाँ पे बैठ रही हैं, ठीक है। तो ये पोस्ट आपकी काफ़ी अच्छी पोस्ट है, काफ़ी संख्या में पोस्ट है, ये नहीं है कम हो पोस्ट, काफ़ी मौका आपको अच्छा मिल रहा है यहाँ पे। और भी चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि आप लोग जानते ही क्या क्या होना चाहिए, इंडियन होना चाहिए, तो सारी चीज़ें आप लोग जानते ही हैं। अब एज कब से काउंट की जाएगी, आप देखिए एज लिमिट should भी बीस से लेकर पच्चीस तक होनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे देखा जाएगा कब से, एक जनवरी एक जनवरी दो हज़ार बाईस से करा जाएगा, ठीक है। या कह सकते हो not before दो जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे से पहले उसका जन्म ना हुआ हो, और एक जनवरी और एक जनवरी दो हज़ार दो से बाद उसका जन्म ना हुआ हो, ठीक है ना। ये इसके बीच में अगर जन्म हुआ है आपका तो आप इसके लिए एलिजिबल है, ठीक है। अब आती है एस सी एस टी के लिए हमें पाँच साल की छूट मिल जाती है, ओ बी सी को तीन साल की छूट मिल जाती है, ठीक है। यानी कि एस सी एस टी तीस साल तक भर सकते हैं, ओ बी सी लोग आपका अट्ठाईस साल तक भर सकते हैं। तो ये आपके लिए ऑप्शन आ जाता है। और जो एक्स सर्विस मैन है तीन ईयर डिडक्शन, ये सारी चीज़ें और यहाँ पे आ जाती हैं, ठीक है। तो अब आपको जो डिटेल है यहाँ पे और क्या बताना है, जैसे कि आप सब जानते ही हैं दौड़ भाग जो भी होती है यहाँ पे सब क्लियर आपको पता ही है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ मैं आपको देख लेता हूँ, और भी जो कुछ यहाँ पे मिलता है मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं नोटिफिकेशन पढ़ता जा रहा हूँ और आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अप्लाई तो आप लोग ऑनलाइन कर ही लेंगे, यहाँ पे कोई ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। और देख लेते हैं यहाँ पे कुछ अपडेट होती है तो मैं आपको दिखा देता हूँ।
यहाँ पे जैसे आती है फीस की बात, करेक्शन फीस हो, commission will be uniform correction charge, अगर कोई बदलाव होगा तो दो सौ रुपये लगेगा, ठीक है ना। For first time and five hundred for making correction and resubmitting, मतलब अगर दोबारा आप करते हैं तो पाँच सौ रुपये लगेगा, ये समझिएगा, ठीक है। तो आप पहले गलती ना कर तो ज़्यादा सही रहेगा, आपका आराम से हो जाएगा। और यहाँ पे कुछ ऐसा कुछ खास नहीं है, कुछ अपडेट होगी तो आपको यहाँ बता दिया जाएगा। यहाँ पे जैसे कि वेट है वो तो आप जानते हो, उसके डिपेंड करता है लंबाई पे, तो मैं आपको ये दिखा देता हूँ, लंबाई की बात दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पे मेल है तो 170 सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है। चेस्ट अस्सी, फुलाने के बाद पाँच सेंटीमीटर फूलना चाहिए, पचासी यानी कि, ठीक है। हिल एरिया के लिए एक सौ पैंसठ है, ठीक है। यहाँ पे आपको और जो ट्रैवल वगैरह एक सौ बासठ हो जाएगा, फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये सारी डिटेल यहाँ पे भी दी गई है। दौड़ की भी यहाँ पे डिटेल दे दी गई है, आप देख पा रहे होंगे सोलह सौ मीटर सोलह सेकंड में करनी है, ठीक है, और सोलह सौ मीटर साढ़े छः मिनट में करनी है, ठीक। लॉन्ग जंप होगी तीन दशमलव छः पाँच मीटर होगी, तीन चांस मिलेंगे, ठीक है, इसमें कर लो आप ये। हाई जंप होगी एक दशमलव दो मीटर की, तीन चांस इसमें भी मिलेंगे। शॉर्ट पुट सोलह एल बी एस का होगा लगभग, ये आपको चार साढ़े चार मीटर फेंकना पड़ेगा दूर, ठीक है। और फीमेल के लिए सारी डिटेल यहाँ पे दी गई है, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पे पढ़ सकते हैं। और भी कोई अगर आपको अपडेट चाहिए, कुछ भी डाउट होता तो आप कमेंट में बता दीजिए, तो आपको बता दिया जाएगा। पहले कोशिश पूरी की गई कि आपको यहाँ पे पूरी सारी जानकारी मिल गई हो, और भी कोई डाउट यहाँ पे रहा ना हो आपका, ठीक है। तो सारी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे बताई हैं। कोई भी डाउट होता है तो आप यहाँ पे कमेंट बॉक्स कर, कमेंट में करके मैसेज करके आप पूछ सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए all the best, thank you, जय हिंद, जय भारत।